हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है Physio पाठशाला में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं Erb's palsy का पार्ट टू। इससे पहले लेक्चर में हमने डिस्कस किया था Erb's palsy, Erb's पैरालिसिस, जिसमें हमारा बेसिकली ब्रेकियल प्लेक्सस के अपर ट्रंक में डैमेज हो रहा है, तो उसको हम क्या बोल रहे थे, Erb's palsy, क्योंकि वहाँ पर उसको हम क्या बोल रहे थे, अर्ब्स पॉइंट, जिसकी वजह से उसको Erb's palsy बोल रहे थे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि which muscles are affected in Erb's palsy, कौन कौन से मसल अफेक्ट होंगे या पैरालिसिस होंगे अगर Erb's palsy हमारे ब्रेकियल प्लेक्सस में होगा। तो बेसिकली Erb's palsy हमारा कहाँ पर हो रहा था, ब्रेकियल प्लेक्सस पे सी फाइव और सी सिक्स। ये बेसिकली हमारा क्या है, एक अपर ट्रंक है, ओके। उसके नीचे हमारा C seven, C eight and T one. तो बेसिकली ये middle trunk and lower trunk ऐसे बनते जाता है। तो बेसिकली हमने कहाँ देखना है, इस वाले पार्ट में जो हमारा अपर ट्रंक है। ये हमने बोला था कि ये हमारा पॉइंट क्या है, अर्ब्स पॉइंट है, जहां पे अगर डैमेज होगा उसको हम क्या बोल रहे थे, Erb's palsy, ठीक है। अगर पूरा टॉपिक लेक्चर आपने देखना है तो इससे पहले वाला पार्ट हमारा Erb's palsy पे ही है। आज हमने देखना है कि अगर ये डैमेज होता है या Erb's palsy होती है, इसकी वजह से कौन कौन से मसल में अफेक्ट होगा। तो इसमें कौन कौन से रूट होते हैं पहले वो चेक कर लेते हैं। C five C six root involve होता है, इसमें हमारे नर्व फाइबर निकलते हैं, डॉर्सल स्कैपुलर नर्व, और दूसरी हमारी होती है सुप्रा स्कैपुलर नर्व, ओके। एक तो कौन सा रूट हो गया सी फाइव सी सिक्स, दूसरी हो गई डॉर्सल स्कैपुलर नर्व जो यहाँ से निकल रही है, ये अर्ब्स पॉइंट है। अगर यहाँ पर डैमेज होगा तो उसको बोल रहे हैं Erb's palsy, उससे नर्व निकल रही है सुप्रा स्कैपुलर नर्व, और इसका जो ब्रांच बनती है उसमें हमारा एक बनता है first axillary nerve and second हमारा बनता है इसमें मस्कुलो क्यूटेनियस नर्व, ठीक है। तो दो ब्रांच इसकी मेन टर्मिनल ब्रांच निकलती है। तो बेसिकली कितने रूट हो गए, six, C five C six, एक दो dorsal scapular, suprascapular, axillary and musculocutaneous nerve. और इसी सिक्स सिक्स का हमारा कौन से नर्व में इन्वॉल्वमेंट होता है, बेसिकली आपको पता होगा सी फाइव सी सिक्स, और यहां से हमारा क्या निकलता है, लॉन्ग थोरेसिक नर्व। ये नर्व हम इसलिए देख रहे हैं क्योंकि हमें नर्व का पता होगा तो बेसिकली मसल जल्दी हमें पता चल जाएगा कि कौन से मसल इन्वॉल्वमेंट होंगे। तो कुछ पार्ट यहाँ पे लॉन्ग थोरेसिक के कौन कौन से हैं, सी फाइव एंड सी सिक्स। तो दो पार्ट इसमें से अगर ये डैमेज होगा तो हमारा लॉन्ग थोरेसिक पे भी इफेक्ट आ, आ सकता है। उसके बाद जो सी सिक्स फाइबर जा रहा है, इसके कुछ डिवीजन के बाद ये हमारा किसके साथ अटैच होता है, रेडियल नर्व।
है ना। तो हमारे अपर ट्रंक कौन बना रहे थे? सी फाइव सी सिक्स। अगर यहाँ पे डैमेज होगा, Erb's पॉइंट, Erb's पैरालिसिस होगा, तो कौन-कौन से नर्व इन्वॉल्वमेंट हो सकते हैं? Dorsal scapular nerve, suprascapular nerve, axillary nerve, musculocutaneous nerve, और जो सिक्स सिक्स का ब्रांच है जो रेडियल नर्व भी मिलके बनाएगा रूट, उस रेडियल नर्व का सी सिक्स रूट भी इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा। क्लियर? ये तो हो गया। अब देखते हैं हमारे मसल्स। ओके, तो बेसिकली हमारा मसल अगर एक्सिलरी नर्व की बात करें सबसे पहले, क्योंकि सी फाइव सी सिक्स का टर्मिनल ब्रांच एक्सिलरी नर्व है, तो उसमें हमारा मसल कौन सा आ जाएगा? डेल्टॉइड मसल, है ना। बेसिकली एक्सिलरी हमारे शोल्डर वाले एरिया में डेल्टॉइड मसल को सप्लाई कर रही है, और जो सुपीरियर स्किन है हमारे आर्म की, उस साइड में सेंसरी सप्लाई कर रही है। तो एक्सिलरी से कौन सा आ जाएगा? डेल्टॉइड। Then musculocutaneous से आ जाएंगे हमारे बाइसेप्स, ब्रेकियलिस, ओके, और हमारा आर्म का और फोरआर्म का कुछ सेंसरी पार्ट, एंटीरियर फोरआर्म, ठीक है। तो ये आ जाएगा मस्कुलोक्यूटेनियस का। उसके बाद सुप्रा स्कैपुलर और डोर्सल स्कैपुलर कहाँ पे सप्लाई करते हैं? जो भी हमारा रोटेटर कफ है ना, वहां पे सप्लाई करते हैं। उसमें कौन से इन्वॉल्वमेंट है mainly? Infra spinatus, then supra spinatus, okay. अब जो डोर्सल स्कैपुलर नर्व है ये भी बेसिकली हमारे इन्हीं को करती है और साथ में टेरिस माइनर को भी हमारा सप्लाई करती है कुछ पार्ट इसका। ओके, तो बेसिकली मेजर मसल कौन सा आएंगे? इंफ्रास्पाइनेटस, सुप्रास्पाइनेटस, ओके, और साथ में हमारा टेरिस माइनर, और हमारा सबक्लेवियस मसल आएगा क्योंकि नर्व टू सबक्लेवियस भी यहाँ से जाता है, वो इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा। कुछ फाइबर हमारे रोम्बोइड्स मसल के हो जाएंगे। तो बेसिकली हम उनको भी डिस्कस करेंगे, बट मेनली हमारा जो जनरल है deltoid, bicep, brachialis and infraspinatus, supraspinatus. फिर हम आते हैं रेडियल नर्व का जो सिक्स सी सिक्स रूट होगा, अगर वो भी इन्वॉल्वमेंट होगा तो उससे हमारा आएगा सुपिनेटर, क्योंकि सुपिनेटर को कौन सप्लाई करता है? Radial nerve. ऑन सेवंथ जो भी हमारे रिस्ट एक्सटेंसार हैं ये भी कुछ इन्वॉल्वमेंट हो जाएंगे, कौन से? हैंड के। क्लियर? तो एक्सटेंसर मसल और सुपिनेटर मसल क्यों होंगे? क्योंकि रेडियल नर्व का सिक्स सिक्स रूट भी इन्वॉल्वमेंट होगा, उसकी वजह से सुपिनेटर भी जाएगा, एक्सटेंसर के मसल में भी जाएगा, ठीक है, पालसी। और इंफ्रास्पाइनेटस, सुप्रास्पाइनेटस मेजरली क्यों होंगे? क्योंकि डोर्सल स्कैपुलर और सुप्रास्कैपुलर नर्व यहाँ पे है, डैमेज होगा क्योंकि ये नर्व यहीं से निकल रहे हैं। उसके बाद बाइसेप और ब्रेकियलिस इसलिए होंगे क्योंकि मस्कुलोक्यूटेनियस इन्हीं का टर्मिनल ब्रांच है और एक्सिलरी का डेल्टॉइड है। तो ये हमारे मेजर सेवन मसल हैं जो इन्वॉल्वमेंट अफेक्टेड होंगे Erb's palsy में। क्यों होंगे? क्योंकि ये यहीं से टर्मिनल ब्रांच देके देन ये सप्लाई करती है जहां भी इसका मोटर और सेंसरी एरिया होता है।
तो हमारे कौन कौन से मसल हो गए जो अफेक्ट होंगे Erb's palsy में? Deltoid, biceps, brachialis, infraspinatus, supraspinatus, supinator muscle, extensor muscle, hand. अब इसकी वजह से हमारे क्या होगा, Erb's palsy में डिफॉर्मिटी बनती है। तो देखते हैं वो कैसे बने। अब हमने मसल देख चुके हैं। अब जब हमारा एल्स, ये मसल इन्वॉल्वमेंट होगा Erb's palsy में, बेसिकली इनका पैरालिसिस होगा या इनका मसल टोन डिक्रीज होगा, तो उसकी वजह से हमारे हैंड में डिफॉर्मिटी बन जाती है Erb's palsy में। ओके, कौन सी डिफॉर्मिटी बनती है? बेसिकली आपने नाम पहले सुना भी होगा, उसको हम क्या बोलते हैं, वेटर्स हैंड या वेटर्स हैंड टिप deformity, है ना। ये नाम इसलिए दिया क्योंकि हमारा क्या होता है, जैसे कोई भी अगर टिप माँगता है तो बेसिकली बैक हैंड ऐसे करके ना, this is, तो इसलिए इसको हमने क्या बोला, वेटर्स हैंड टिप deformity. किसको, जो Erb's palsy में होती है। अब उसका रीजन क्या है, बेसिकली सबसे पहले हमारे जो शोल्डर जॉइंट है वहाँ पे जो हमारा लेटरल रोटेटर है इनका फंक्शन लॉस हो जाएगा, या मतलब मूवमेंट लॉस हो जाएगा, है ना, फंक्शन लॉस हो जाएगा इस मसल्स का। लेटरल रोटेटर है जो, उसमें कौन कौन से हैं, major supraspinatus and infraspinatus. Lateral rotator किसके, शोल्डर के। तो मेजर कौन सा है, इंफ्रास्पाइनेटस। सुप्रास्पाइनेटस बहुत, मतलब ये लगा लो हंड्रेड में से अगर ट्वेंटी परसेंट होगा रोल, बट मेजर जो लेटरल रोटेटर है वो है इंफ्रास्पाइनेटस मसल, ये याद रखना। अगर हमारा shoulder sorry infraspinatus muscle involve हो जाएगा Erb's palsy में, तो हमारा जो शोल्डर है वो लेटरल रोटेट नहीं हो पाएगा, तो उसकी वजह से क्या होगा, ये हमारा मीडियली रोटेशन में चले जाएगा, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा biceps and brachialis elbow joint. अब इसकी वजह से क्या होगा, जो बाइसेप्स और ब्रेकियलिस हैं ये क्या है, एल्बो जॉइंट के मेन फ्लेक्सर, है ना, चीफ फ्लेक्सर एल्बो जॉइंट के। तो ये क्या होगा हमारा, यहाँ से इसका फ्लेक्शन लॉस हो जाएगा, मतलब हमारा एल्बो किसमें रहेगा, एक्सटेंशन में, फ्लेक्शन नहीं कर पाएँगे तो एक्सटेंशन में रहेगा। तो ये कैसे हो जाएगा, शोल्डर इन, इन शोल्डर हमारा मीडियल रोटेशन में और हैंड हमारा एल्बो एक्सटेंशन में। उसके बाद हम आते हैं, और डेल्टॉइड हमारा फ्लेक्शन के लिए होता है, तो ये भी हमारा लॉस होगा, शोल्डर में फ्लेक्शन एंड लेटरल रोटेशन दोनों लॉस हो जाएगा। फिर हमारा आता है सुपिनेटर मसल। तो सुपिनेटर क्या हो करता है, सुपिनेशन ऑफ फोर आर्म, तो यहाँ पे ये लॉस होगा तो हमारा हैंड किसमें जाएगा, प्रोनेशन में, है ना। तो बेसिकली यहाँ पे सुपिनेशन भी लॉस हो जाएगा, किसका, फोर आर्म का। फिर आता है हमारा एक्सटेंसर मसल ऑफ हैंड, अगर ये भी होंगे तो हमारा रिस्ट किसमें जाएगा, फ्लेक्शन में, ओके, तो बेसिकली ये कहानी क्या बन गई कि शोल्डर जॉइंट में लेटरल रोटेशन नहीं होगा, फ्लेक्शन नहीं होगा डेल्टॉइड की वजह से, एल्बो जॉइंट फ्लेक्स नहीं होगा क्योंकि बाइसेप्स एंड ब्रेकियलिस मसल जाएगा, और उसके बाद सुपिनेटर, सुपिनेशन नहीं होगा फोरआर्म में सुपिनेटर की वजह से, एक्सटेंसर नहीं, एक्सटेंशन नहीं होगा रिस्ट में क्योंकि इस मसल का भी पैरालिसिस होगा। तो उसकी वजह से हमारा डिफॉर्मिटी कैसे बन जाएगा, ये शोल्डर है, ठीक है, शोल्डर लेटरल रोटेशन में, एल्बो एक्सटेंशन में, और ये फोर आर्म प्रोनेशन में, है ना, क्योंकि सुपिनेशन नहीं कर पाएगा क्योंकि मसल इन्वॉल्व है प्रोनेशन में, और ये रिस्ट कैसे जाएगी, ऐसे पीछे फ्लेक्शन में। तो बेसिकली ऐसे क्या बन जाएगा हमारा waiter hand tip deformity. Clear? तो ये होगा हमारा Erb's palsy में, और ये क्या होगा इन मसल्स के इन्वॉल्वमेंट की वजह से। तो हमारा बेसिकली आज का क्या लेक्चर था, which muscles are affected in Erb's palsy, कौन कौन से deltoid, biceps, brachialis, infraspinatus, supraspinatus, supinator muscle and extensor muscle hand. क्यों? क्योंकि उसमें हमारा जो अर्ब्स पॉइंट है या अपर ट्रंक है ब्रेकियल प्लेक्सस का, जिसमें नर्व रूट है सी फाइव सी सिक्स, उसके टर्मिनल ब्रांच जो नर्व है वो इन्हीं मसल को सप्लाई करते हैं। क्लियर? अगर इसमें कोई डाउट हो तो प्लीज कमेंट करके बताइएगा।